हेलो, जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Satya एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आईटीआई इलेक्ट्रीशियन या किसी भी आप एग्जाम में जाते हैं टेक्निकल क्षेत्र में तो आपको ऐसे क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे क्वेश्चन देख सकते हैं आप दोस्तों, दिया गया है कि एक दस पोल अल्टरनेटर 600 आरपीएम पर कार्यरत है और 8 पोल्स की इंडक्शन मोटर को सप्लाई देता है। यदि पूर्ण लोड पर मोटर की स्लिप 4% हो तो मोटर की रोटर फ्रीक्वेंसी क्या होगी। तो इसी तरह के क्वेश्चन दोस्तों मैं इसमें कुछ क्वेश्चन लाया हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसमें ऑप्शन भी दिया गया है आठ हटज, छः हटज और दो हटज और पाँच हटज। तो क्या ऑप्शन आएगा तो मैं आपको इसको सॉल्व करके पूरे आपको दिखाता हूँ। पहले आप देख लीजिए इसमें दिया क्या है। दस पोल्स की संख्या दिया गया अर्थात पी ए, अर्थात अल्टरनेटर के जो पोल की संख्या कितनी है दस है, और इसकी जो घूर्णन गति है एन ए बराबर छः सौ आर पी एम। कितना है, एन ए बराबर छः सौ आर पी एम है। और मोटर की हम पोल्स की संख्या की बात करें तो यहाँ पर आठ दिया गया है, और इसकी हम प्रतिशत बात करें मोटर की जो स्लिप की तो कितना दिया गया है, चार प्रतिशत दिया गया है, अर्थात एस बराबर चार प्रतिशत दिया गया है। अतः मोटर की फ्रीक्वेंसी का हमारा सूत्र क्या होता है, अर्थात हमसे जो पूछा गया है फ्रीक्वेंसी पूछा गया है, तो हम फ्रीक्वेंसी का सूत्र इसमें लगाएंगे। तो फ्रीक्वेंसी का सूत्र होता है एफ ए बराबर एन ए गुणे पी ए अपान एक सौ बीस। क्या होता है दोस्तों, एफ ए बराबर, मैं आपको पूरे लिख के दिखा देता हूँ, एन ए गुणे पी ए अपान एक सौ बीस। अब इसी सूत्र पे दोस्तों हमको लगाना है, इसी सूत्र पर हम सवाल को हम अच्छी तरह से लगाएंगे। तो आप वीडियो को अंत तक बस देखते रहिएगा दोस्तों। तो चलिए हम इसको लगाते हैं, इसी सूत्र पर हम लगाएंगे। तो मैंने जैसे आपको सूत्र बताया एन ए गुणे पी अपान एक सौ बीस, तो हमारा एन ए का मान कितना दिया था छः सौ, कितना दिया है छः सौ गुणे जो हमारा पोल की संख्या कितना है, कितने है दोस्तों पोलों की संख्या, तो पोलों की संख्या हमारा कितना है दस है, और बटे एक सौ बीस, एक सौ बीस, ठीक है दोस्तों एक सौ बीस। अब हमको इसको सॉल्व करना है, कितना प्रतिशत आएगा, ये प्रतिशत में जाएगा तो हमारा जो सही आ जाएगा पचास प्रतिशत आएगा। देखिए आप करके देख लीजिएगा, पचास प्रतिशत आएगा, ठीक है। अब ये पचास प्रतिशत आ गया। अब हमको क्या पूछना है, मोटर की जो रोटर फ्रीक्वेंसी है वो निकालना है। तो उसके लिए भी एक सूत्र होता है, मोटर की जो रोटर फ्रीक्वेंसी है वो एफ आर बराबर क्या होता है दोस्तों, एफ आर बराबर एफ एस होता है, अर्थात एफ गुणे एस होता है। तो इस सूत्र से हम लगाएंगे तो हमारा जो मान दिया गया था कितना आया था दोस्तों, पचास परसेंट आया गया था। तो पचास पचास गुणे चार बटे सौ, ठीक है, कितना आ जाएगा, पाँच चौबीस दो सौ, दो सौ बटे सौ बराबर कितना आ जाएगा, दो सौ, दो आएगा एच जेड। तो ये आपका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है ये सी ऑप्शन सही होगा। इस तरह दोस्तों आप लगाएंगे तो आप आसानी से सवाल को लगा सकेंगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन हमारा पहला खत्म हुआ, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अर्थात इसका जो आंसर आया है हमारा सी ऑप्शन सही होगा, टू हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दो है, पंद्रह सौ आर पी एम घूर्णन गति वाली पाँच अश्वशक्ति की स्क्वायरल केज मोटर की टार्क होगा। ऑप्शन भी दिया गया तेईस दशमलव चार न्यूटन मीटर, दो दशमलव तीन चार न्यूटन मीटर, दो दशमलव तीन चार न्यूटन मीटर और यहाँ पर दशमलव दो तीन चार न्यूटन मीटर। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, इन ऑप्शनों में से हमको सही ऑप्शन चुनना है। तो चलिए दोस्तों पहले हम सवाल को लगाते हैं। तो हम इसमें आपको देख लीजिए पहले क्या दिया है, एन एस दे दिया अर्थात आपका आरपीएम में दे दिया है, कितना दिया है, एन एस बराबर पंद्रह सौ आरपीएम दिया है। और हमारा क्या दिया है, अश्व शक्ति अर्थात एच वी बराबर पाँच दे दिया है। और मोटर की जो टार्क दिया है ये हमसे पूछ रहा है क्या मोटर का टार्क ज्ञात करने का। तो जो मोटर का टार्क ज्ञात करने का सूत्र होता है क्या होता है, बी एच पी गुणे साठ, ये होता है हमारा सूत्र, बी एच पी गुणे साठ गुणे, और यहाँ हमारा अश्व शक्ति का अश्व शक्ति बराबर कितना होता है, सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच होता है। कितना होता है दोस्तों, सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच होता है। तो यहाँ पर हम करेंगे सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच, ठीक है, बराबर टू पाई एन एस। इस सूत्र को ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है। और इसी सूत्र पर हमारा क्वेश्चन लगेगा। जैसे जैसे दिया गया बी एच पी का मान रखना है, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। देखिए मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने आपको सूत्र बताया उस सूत्र पर आप रखेंगे तो पाँच पाँच गुणे साठ गुणे सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच बटे टू पाई था, तो दो गुणे पाई का मान तीन दशमलव एक चार गुणे, और हमारा एन एस का मान कितना दिया गया था, तो पंद्रह सौ, कितना दिया था, पंद्रह सौ आर पी एम दिया गया था। तो ठीक है, इसी तरह हम सॉल्व करेंगे। इसको आप सॉल्व कीजिए फटाफट दोस्तों, देखिए कितना आता है। तो यहाँ पर आ जाएगा सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच बटे इकतीस दशमलव चार आएगा आपका। देखिए कितना आता है आपका, तो ये आ जाएगा आपका सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच बटे इकतीस दशमलव चार, ये आ जाएगा आपका। और इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तेईस दशमलव चार, अर्थात जो हमारा ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा, तेईस दशमलव चार न्यूटन मीटर। तो ये हमारा ऑप्शन पाया जा रहा है, अर्थात ये हमारा जो ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। जो भी लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक थ्री फेज 400 वोल्ट स्टार संयोजन मोटर दो अश्व शक्ति विकसित करती है। यदि पावर फैक्टर 0.8 हो तथा मोटर की दक्षता पचासी परसेंट हो तो प्रति फेज पूर्ण लोड धारा होगी। ऑप्शन भी दिया गया, ऑप्शन आप देख सकते हैं, एम्पियर में दिया गया है तीन दशमलव एक दो दो एम्पियर, तीन इकतीस दशमलव दो दो एम्पियर, यहाँ पर दशमलव तीन एक दो दो एम्पियर और यहाँ पर दिया गया है तीन सौ बारह दशमलव दो एम्पियर, अर्थात दशमलव का अंतर है केवल दोस्तों, बाकी संख्या जो दी गई है सेम है। तो इसको हमको लगाना है, कैसे लगेगा दोस्तों, चलिए हम आपको बताते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो पहले आप देख लीजिए दिया क्या है आपका, इसमें जो मोटर की वोल्टेज है अर्थात ई एल बराबर दे दिया गया है, क्या दिया है? 400 वोल्ट। कितना दिया है? 400 वोल्ट दिया है। और अश्व शक्ति, अश्व शक्ति कितना दिया है? 2, अर्थात 2 अश्व शक्ति है। और पावर फैक्टर की बात करें कास फाई का तो जीरो दशमलव आठ दिया है। और दक्षता की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर दक्षता आपका पचासी परसेंट दिया है, देख सकते हैं आप, ठीक है। अब इसको हमको सॉल्व करना है, बिना सूत्र का तो ये सॉल्व नहीं होगा, पहले आप जानते हैं। तो इसके लिए हमको सूत्र की उपयोगिता होगी। तो जैसे हमारा सूत्र होता है इनपुट बराबर आउटपुट गुणे सौ बटे दक्षता, क्या होता है? इनपुट बराबर आउटपुट गुणे सौ बटे दक्षता होता है। जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ वैसे आप लगाइएगा दोस्तों, बिल्कुल आपका सही आंसर आ जाएगा। और under root three into E L I L cos phi, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसको इसी पे आधार पर हमको सवाल को लगाना है। जैसे लाइन धारा, लाइन धारा का सूत्र होता है लाइन धारा बराबर, लाइन धारा बराबर I L, line धारा I L बराबर आउटपुट गुणे सौ बटे दक्षता गुणे अंडर रूट थ्री गुणे ई एल गुणे कास फाई। दोस्तों मैं यहाँ पर लिख नहीं पा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर लिखने में कोई दिक्कत हो रही है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपका आउटपुट, ठीक है, यहाँ पर समझ लीजिए आउटपुट गुणे सौ बटे दक्षता गुणे अंडर रूट थ्री गुणे ई एल गुणे कास फाई, ठीक है, कास फाई। अब यहाँ पर हमको इसी सूत्र पर लगाना है, जैसे जैसे दिया गया वैसे वैसे हम जो जो ऑप्शन दिया गया वैसे वैसे लिख लेंगे। तो मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। पहले आप रख लीजिए आउटपुट जो है यहाँ पर आपका हो जाएगा दो गुणे सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच गुणे सौ बटे पचासी गुणे अंडर रूट थ्री गुणे चार सौ गुणे जीरो दशमलव आठ। अब इसको आप सॉल्व कीजिए, देखिए कितना आता है, फटाफट सॉल्व कीजिए। तो इसका जो आ जाएगा दोस्तों, फटाफट सॉल्व कीजिए, ये आएगा आपका, तो ये आएगा दोस्तों आपका तीन दशमलव एक दो दो एम्पियर में, ठीक है, एक दशमलव सॉरी तीन दशमलव एक दो दो एम्पियर आएगा। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन दिया गया है तीन दशमलव एक दो दो एम्पियर, ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप ध्यान से लगाइए दोस्तों, यदि आपको कोई दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, मैं आपको फिर दोबारा सॉल्व करके दिखा दूंगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार है। देख सकते हैं आप, दिया है कि एक एसी प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति 25 आरपीएम है और उसकी रोटर गति तेईस दशमलव दो पाँच सात पाँच आरपीएम है, तो उसकी अंशीय स्लिप क्या होगी। ऐसे क्वेश्चन बार बार आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे दोस्तों, तो आप घबराइएगा जिन, इसको आप आसानी से लगा सकते हैं। जैसे तुल्यकालिक गति दे दिया है एन एस बराबर पच्चीस आर पी एम दिया है, रोटर गति दे दिया एन आर बराबर तेईस दशमलव सात पाँच आर पी एम, और इसका सूत्र क्या होता है, तो सूत्र इसका होता है एस बराबर क्या होता है, एस बराबर N S N S minus N R बटे एन एस, ये इसका सूत्र होता है, एस बराबर N S minus N R upon N S, ये सूत्र होता है। आप इस सूत्र से आसानी से लगा सकते हैं। पहले आपका दिया क्या है, तो एस बराबर आप लिख लीजिए, क्या दिया है, तो एन एस बराबर पच्चीस और minus N R, N R बराबर कितना दिया है आपका तेईस दशमलव सात पाँच बटे एन एस बराबर कितना दिया है पच्चीस। अब इसको सॉल्व कीजिए फटाफट दोस्तों, सॉल्व कीजिए, देखिए कितना आ रहा है आपका, सॉल्व कीजिए फटाफट सॉल्व कीजिए। तो हम आगे बढ़ते हैं, तो ये आएगा दोस्तों आपका एक दशमलव दो पाँच अपान पच्चीस। अब इसको सॉल्व कीजिए, ये बहुत आसान है, तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो पाँच। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर दिया गया है ये आपका डी ऑप्शन सही होगा, ठीक है, कौन सा ऑप्शन, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक पाँच किलोवाट पचास हर्ट्ज छः पोल स्लिप की रिंग मोटर 960 आरपीएम पे चलती है, तुल्यकालिक गति क्या होगी। ऑप्शन में दिया गया है आपका एक हज़ार R P M, आठ सौ R P M, सात सौ पचास आर पी एम और बारह सौ आर पी एम। कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों, इसको हम लगाकर आपको बताते हैं। देखिए तुल्यकालिक गति का आपका सूत्र क्या होता है, पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए, क्योंकि बिना सूत्र का एक भी क्वेश्चन आपका इलेक्ट्रीशियन का लगने वाला नहीं है। माइंड से कितना भी लगाएंगे दोस्तों कहीं ना कहीं आपको गड़बड़ा जाएगा ही। इसका सूत्र होता है तुल्यकालिक गति का एन पी बराबर क्या होता है, एन पी बराबर एफ गुणे एक सौ बीस अपान पी, ये होता है आपका सूत्र। अब इसी सूत्र से हम आसानी से लगाएंगे सवाल को। तो एफ, एफ का मान कितना दे दिया है, पचास, पचास हटा जाए तो हम सिंपली लिखेंगे पचास गुणे एक सौ बीस बटे छः। अब तो दोस्तों आसानी से आप लगा सकते हैं, कितना आएगा फटाफट बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, जल्दी कीजिए दोस्तों। तो इसका जो आंसर आ जाएगा आपका कितना आएगा, एक हज़ार। कितना आएगा दोस्तों, एक हज़ार। और किस में आएगा, आरपीएम में आएगा, आरपीएम में आएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर जो मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर ए आपका मैच कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। जो भी लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel Satya excellent YouTube channel को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस तरह का आप डेली वीडियो देने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगी। साथ ही साथ जो आईटीआई कर रहे हैं इलेक्ट्रीशियन से उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। ठीक है, तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको पांच क्वेश्चन बताया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। तो यदि आपको कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।